नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pulkit mohan singla. स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम इस विषय में बात करेंगे कि कर्म करते हुए भी कर्म बंधन से आज़ाद रहना ये कैसे मुमकिन है। दोस्तों, Shrikrishan ji ने इस विषय में कहा है अर्जुन से कि कैसे कोई भी इंसान कर्म बंधन में ना रहते हुए भी कर्म कर सकता है, अकर्मा होते हुए भी कर्म कर सकता है। ये स्थिति उत्पन्न की जा सकती है। हालांकि ये स्थिति उत्पन्न करना बहुत कठिन काम है। यूँ कह लीजिए निरंतर आपको प्रयत्न करते रहना होगा, तभी आप इस स्थिति को पहुंच पाएंगे। ये स्थिति प्राप्त करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहीं से mukti का मार्ग शुरू होता है कि आप कर्म कर रहे हैं उसके बावजूद भी आप कर्म बंधन यानी कि माया के वशीभूत नहीं हो पा रहे। आप उससे आज़ाद रह के भी, अकर्मा रह के भी कर्म कर रहे हो। कर्म की प्रारब्ध वो तो हर एक को झेलना है, पर कर्म बंधन में बंधे बगैर कर्म करना, इस नीयत से करना, ये अपने आप में एक ऐसी स्थिति है जो आपको mukti के मार्ग की तरफ बहुत तेज़ी से ले जाती है। आप कैसे ये अचीव आप कर सकते हैं? पहली चीज़ Shrikrishan ji ने ये कहा है कि चाहे आपके जीवन में कितना ही कुछ है या नहीं है, आपके अंदर संतोष होना, एक ठहराव होना बहुत ज़रूरी है। किसी भी तरीके से ऐसा पागलपन ना होना कि हाँ आज दूसरे का कुछ भी अच्छा घर देखा तो व्याकुल हो गए, दूसरे की अच्छी गाड़ी देखी तो व्याकुल हो गए कि हाय हमारे पास भी ऐसी हो, किसी के अच्छे कपड़े देखे हाय हमारे पास भी ऐसे कपड़े हों, किसी के गहने देखे अरे हमारे पास भी ऐसा हो, ऐसी ज्वेलरी हो। तो इस तरीके से बावले ना होना, भौतिक सामान के पीछे पागल ना होना, जो आपके पास है उसमें संतोष प्राप्त करने की, उस कंडीशन को एक्सेप्ट करने की, सेटिस्फाइड रहने की स्थिति उत्पन्न करना कि जो आपके पास है उसमें आप कंटेंटेड हैं, आप पागल नहीं हो रहे दूसरे के ऐश्वर्य को देख के, दूसरे के सुख को देख के कि भाई इसके पास तो ये है, उसके पास तो वो है, मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो क्यों नहीं है। तो इस स्थिति से निकलना ही पहला पड़ाव बहुत कठिन है, क्योंकि मैक्सिमम लोग जितने भी कोशिश कर लें, कहीं ना कहीं चीज़ें दिमाग को भ्रमित कर देती हैं, जो माया है भ्रमित कर देती है। आप व्याकुल हो ही जाते हो कि भाई हमारे पास ये नहीं है, अरे जो है इसके पास तो है, हमें भी ये चाहिए। तो ये वाली भावना अपने मन से निकालना, आसक्तियों को भौतिक सामान में जो आपकी बढ़ती चली जाती हैं उसको घटाना और जो है उसमें संतोष प्राप्त करना, पहली अवस्था तो ये। दूसरी अवस्था ये है कि किसी से भी जलन ना करना। अपने आप में ये भी एक बहुत कठिन है चीज़ कि आप जिससे भी आप, जिसके पास भी ज़्यादा होता है, कुछ आपके पास नहीं होता, तो स्वाभाविक है लोगों को जलन हो जाती है। और वो जलन की सीमा जो है इतनी बढ़ जाती है कभी-कभी कि लोग दूसरे का बुरा करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि वो उस पर्टिकुलर वस्तु को प्राप्त नहीं कर सकते, तो कहते हैं ठीक है हम प्राप्त नहीं कर सकते तो पर हम इसको भी, इस वस्तु को भोगने नहीं देंगे, हम इसको भी सुख उठाने नहीं देंगे। तो चाहे कोई प्रॉपर्टी का मामला हो, चाहे घर का मामला हो, चाहे कपड़ों का, चाहे दुकान का, चाहे गाड़ी का, चाहे रिश्तों का, चाहे गहनों का, चाहे कुछ भी चीज़ का, यहाँ तक कि जब रिश्तेदारी में भी जलन हो जाती है, रिश्तों से भी जलन हो जाती है, तो रिश्तों में भी कड़वाहट पैदा करनी शुरू कर देते हैं कि इनमें प्यार बहुत है तो उनका चलो प्यार तोड़ो, इनमें दुश्मनी पैदा करो। तो आज इंसानियत इतनी गिर चुकी है कि हम जलन के वशीभूत बहुत जल्दी हो जाते हैं। किसी को जानते हैं और उसको कामयाब होते देखते हैं तो जलन और तेज़ी से होती है। जिसको नहीं जानते उससे भी अनजाने में जलन हो जाती है, उसको ना जानते हुए भी जलन उत्पन्न हो जाती है, और उस जलन के वशीभूत होके आप अपने आप उस इंसान को अपना शत्रु बना लेते हो, जबकि उसकी कोई गलती नहीं है। गलती आपकी सोच की है, आपके गलत स्वभाव की है, आपके लालच की है, आपकी जलन की है, जो आपको अच्छे भले रिश्तों को ख़राब करने में मजबूर कर देती है, और सामने वाले इंसान की सही नीयत होते हुए भी आप उसको गलत ठहराने लगते हो, क्योंकि गलत आप होते हो। तो इस जो अवस्था है, इस जलन करने का जो ये स्वभाव है, इससे निजात पाना आपके लिए बहुत ज़रूरी है अगर आप कर्म के बंधन से निकलना चाहते हो। इस बात को आपको समझना होगा। तो ये दो चीज़ें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि जो है आपके पास उसमें कंटेंटेड रहना, उसमें सेटिस्फाइड रहना, और दूसरा किसी के पास कुछ है तो उससे जलना नहीं, उससे किसी भी तरीके से जल के जलनखोर बन के उसकी बुराई नहीं करना, उसका बुरा नहीं करना। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे बड़ी बात है कि जितना ज़्यादा आप मेटलिस्टिक चीज़ों में आसक्ति रखोगे उतना परेशान रहोगे, उतना व्याकुल रहोगे, उतना दुखी रहोगे। इसके बाद तीसरी अवस्था आती है कि जो आपके पास है उसमें तो आप कंटेंटेड हो, जलन भी नहीं कर रहे, पर फिर भी जो कुदरत है इम्तिहान लेती है। जीवन में दुख भी आते हैं, सुख भी आते हैं, परेशानियां भी आती हैं, खुशियां भी आती हैं। तो जब खुशी आती है तो हम पागल हो जाते हैं, हंस हंस के घमंड से पागल हो जाते हैं कि भाई अरे हम तो आज इतने अमीर हो गए, हम तो राजा बन गए, हमारे पास तो ये हो गया, हमारे पास तो वो हो गया, अरे हमारे को तो इतने बड़े घर में रिश्ता हो गया, हमारे को तो इतना पैसा मिल गया, हमारी तो ये बिक गया, हमें तो वो प्रॉपर्टी प्राप्त हो गई, हमें तो, हम तो इतनी बढ़िया गाड़ी में घूम रहे हैं, हम तो इतने अच्छे कपड़े पहन रहे हैं, हमारे पास तो इतने गहने हैं। तो ये जो खुशी, पागलपन करने वाली खुशी, और जब दुख आता है तो ऐसे फाड़े मार के रोना कि अरे हमसे बड़ा दुखी तो इस दुनिया में कोई है ही नहीं, हम ही हैं जिसके दामन में दुखी दुख है, भगवान ने तो सबको सुखी कर दिया, हमें ही दुख रखा है। तो ये दोनों ही अवस्थाओं में, खुशी की अवस्था में ज़रूरत से ज़्यादा हंस के पागल होना और दुख की अवस्था में पूरे समाज को कोसना, ईश्वर को कोसना, लोगों को कोसना और ये महसूस करना कि सिर्फ तुम ही दुखी हो पूरी दुनिया में, तो दोनों ही सोच गलत है। आपको दोनों ही अवस्थाओं में नॉर्मल रहना होगा। बहुत ज़्यादा कुछ प्राप्त हो रहा है तो खुशी से पागल नहीं होना, हाँ ठीक है ये प्राप्त हो गया हम खुश हैं, पर उसके पीछे इतने पागल नहीं कि आप दूसरों को भूल जाएं। और दुख में इतना ज़्यादा नहीं व्याकुल होना कि आप अपने आप को ना संभाल पाएँ। इस बात को समझना होगा कि दुख हर एक के जीवन में आते हैं और हर इंसान दुख झेल रहा है। आपने भी संसार देखा नहीं होगा, वो कहावत है ना, वो गाना है कि दूसरे का दुख देखा तो अपना दुख भूल गया। तो उस बात को आप याद रखिए, पल पल हर इंसान, हर जानवर, हर पशु, हर आत्मा दुख भोग रही है, चाहे भूत योनि में चाहे भोग रही है, चाहे पशु के रूप में आत्मा भोग रही है, चाहे इंसान के रूप में भोग रही है। हर इंसान, हर आत्मा, हर जीव जंतु इस दुनिया में दुख किसी न किसी स्तर में भोगता ही है। तो आप एक नए नहीं हो कि आप इसमें दुख के सागर में इतना डूब जाओ कि भगवान को कोसने लगो, लोगों को कोसने लगो। आपको उसमें सामान्य अवस्था मेंटेन करनी होगी। और बहुत ज़्यादा कोई खुशी आती है तो उसमें घमंड नहीं पैदा करना, अकड़ पैदा नहीं करनी अपने अंदर, पागल नहीं होना कि आप दूसरों को नीचा दिखा रहे हो, घमंड में आंख ऊपर उठी हुई आसमान की तरफ, किसी को कुछ समझ नहीं रहे। तो इन दोनों अवस्थाओं से बाहर आपको निकलना होगा और दोनों में सामान्य रूप से रहना सीखना होगा कि दुख में दुखी नहीं और खुशी में खुश नहीं। यही एक सबसे चैलेंजिंग पॉइंट आता है कि आप इस स्टेज को भी पार कर पाओ। जब आप इस स्टेज को भी पार कर पाओगे तब आप कर्म बंधन से मुक्त हो पाओगे। आप कर्म तो करते रहोगे पर कर्म बंधन का जो जकड़न है आपके ऊपर, आपकी आत्मा पे, जो आपको चौरासी लाख योनियों की तरफ ले जाती है, उससे आप निकलना शुरू हो जाओगे और मुक्ति का मार्ग खुलना शुरू हो जाएगा। तो ये अपने आप में सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। तो इन तीनों पॉइंट्स को आप ध्यान में रखिए और डेली इनको अपने लाइफस्टाइल में प्रैक्टिस करना शुरू कीजिए कि जो है उसमें हमें सेटिस्फाई भी रहना है, हमें जेलस होके किसी का बुरा भी नहीं करना और जलन नहीं करनी। और तीसरा, हमको हर अवस्था में सुख की और दुख की दोनों अवस्थाओं में नॉर्मल बिहेव करना है, ना ज़्यादा खुश होना है ना ज़्यादा दुखी होना है। जब आप रोज़मर्रा में इन तीनों अवस्थाओं को प्रैक्टिस करना शुरू कर दोगे, अपने आप आपके अंदर इतने बदलाव आते चले जाएंगे और इस पूरे जीवन काल में अगर आप इसे कर लेते हो तो शायद आप मोक्ष भी प्राप्त कर लो। तो अपने आप आपके कर्म सुधरेंगे। इन तीन चीज़ों पे आप जीत पा लीजिए जो Shrikrishan ji ने कही है, और कहीं ना कहीं आपका उद्धार निश्चित है। और यूँ कह लीजिए कि एक इम्तिहान के तौर पे इसको लीजिए और अपने जीवन में प्रैक्टिस करते रहिए। मैं खुद इस चीज़ को प्रैक्टिस करता हूँ और यही आपसे प्रार्थना करता हूँ कि आप भी कीजिए और आपको बहुत अच्छा फील होगा, बहुत ही ऐश्वर्य फील होगा, बहुत ही सुकून महसूस होगा कि जैसे वाकई में आप ईश्वर के करीब जा रहे हो। तो इसी तरह सुनते रहिए, प्यार देते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और मैं जो है इसी तरह आपके लिए आध्यात्मिक और पारलौकिक के विषय में वीडियोस लाता रहूँगा। अगर आप किसी भी negativity या भूत प्रेत ब्याधा से परेशान हैं, काले जादू से परेशान हैं, तो आप मेरी dhuni मंगाइए, घर में जलाइए, आपके सभी दिक्कत दूर होंगी, काम बनेंगे, भूत प्रेत ब्याधा दूर होगी। आप मेरे द्वारा भी मंत्रित kawach या locket भी दान कर सकते हैं अपनी रक्षा के लिए। डिस्क्रिप्शन में आपको सभी डिटेल्स मिल जाएंगी। मैं हूं आपका दोस्त pulkit mohan singla।